नमस्कार, this is Manisha Gautam and I once again welcome you to my YouTube channel Commerce School. और आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक रहेगा जर्नल एंट्रीज या फिर डबल एंट्री सिस्टम, जो कि आप कोई भी एग्जाम दोगे जिसमें कॉमर्स से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उन सभी एग्जाम्स के अंदर यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। मिल सकता है कि आपको डेफिनेटली एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा। और अगर आप आज की इस वीडियो में इस टॉपिक को अच्छे से करोगे तो फिर वह आपका जो क्वेश्चन होगा वह आपका बिल्कुल भी रॉन्ग नहीं होगा, यहाँ से आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जर्नल एंट्रीज या फिर डबल एंट्री सिस्टम। और स्टार्ट करने से पहले जैसे कि मैंने आपको बोला था state PGT commerce within thirty days हम जो आपका सिलेबस है उसको कंप्लीट करेंगे। तो उसी सीरीज में आज ही हमारी वीडियो है सेकंड। तो इसके अंदर मैं पहले ही आपको, ठीक है, टाइप्स ऑफ अकाउंट्स करा चुकी हूँ। तो आज जो भी आपके जो अकाउंट्स है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है उससे रिलेटेड जो भी रूल्स है उनको आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जनरल एंट्री या फिर डबल एंट्री सिस्टम। तो जब भी आप जो भी ट्रांजेक्शन होगी, ठीक है, तो जो भी ट्रांजेक्शन की गई तो हम क्या करते हैं, सबसे फर्स्ट स्टेप क्या रहता है कि जर्नल एंट्री की जाती है। तो जो जर्नल एंट्री उसको आप किस तरह से करोगे, या मैं बोल सकती हूँ कि जो भी एक बिजनेस के अंदर ट्रांजेक्शन होती है तो वह ट्रांजेक्शन दो अकाउंट्स को अफेक्ट करती है। ठीक है, जितनी भी ट्रांजेक्शन होगी, कोई भी एक, एक जो सिंगल ट्रांजेक्शन होगी वो कम से कम आपके दो अकाउंट्स को अफेक्ट करेगी। मीन्स एक अकाउंट आपका डेबिट होगा तो एक अकाउंट आपका क्रेडिट होगा। तो आपको कैसे पता चलेगा कि भाई हमें किस अकाउंट को डेबिट करें, किस अकाउंट को क्रेडिट करें? तो आज की वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि किस अकाउंट को डेबिट करना, क्या रूल है, क्या रेगुलेशन है जिनको फॉलो करना, और उन रूल्स को फॉलो करते हुए यहाँ पे किस अकाउंट को डेबिट करोगे और किस अकाउंट को क्रेडिट करोगे। ठीक है, तो बेसिकली जो हमारा अकाउंटिंग सिस्टम है वो किसके ऊपर बेस्ड है, डबल एंट्री सिस्टम के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, double entry, double means double से नाम आपको पता चल रहा है कि दो अकाउंट से अफेक्ट होंगे, एक अकाउंट डेबिट तो एक अकाउंट होगा क्रेडिट। तो सबसे पहले देखिए Luca Pacioli, the Italian mathematician, is known as the father of double entry system और father of the modern accounting. तो ये जो लुका पिसोली जी है, ठीक है, इटालियन मैथमेटिशियन है और इनको बोला जाता है क्या, father of double entry. DES का मतलब यहाँ पे मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा, DES means double entry system का फादर इनको बोला जाता है, या फिर father of a modern accounting भी इनको कहा जाता है। तो देखिए एक एमसीक्यू तो आपका यहीं से तैयार हो गया। आपसे एमसीक्यू में पूछ सकते हैं, क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि who is known as the father of modern accounting, तो आपका आंसर रहेगा लुका पिसोली। या फिर आपसे पूछ सकते हैं कि who is known as the father of double entry system, जो डबल एंट्री सिस्टम उसके फादर कौन है, तो अभी आपको पता होगा, और ये आपके इटालियन मैथमेटिशियन है। ठीक है, तो उसके बाद जो आपका अकाउंटिंग जो हम करते हैं, ठीक है, जो अकाउंट्स है उनको डेबिट करेंगे या क्रेडिट करेंगे तो उसको कौन डिसाइड करता है, तो उसको डिसाइड करने के लिए basically there are two types of approach. दो आपकी अप्रोच है जो डिसाइड करती है कि भाई आपको कौन सा अकाउंट डेबिट करना पड़ेगा और कौन सा अकाउंट क्रेडिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो अप्रोच कौन कौन सी है।
फर्स्ट अप्रोच आपकी अमेरिकन अप्रोच या फिर इसको मॉडर्न अप्रोच भी बोलते हैं, ठीक है। और सेकंड अप्रोच आपकी ब्रिटिश अप्रोच और ट्रेडिशनल अप्रोच। तो जो हम अकाउंटिंग करते हैं, हम बेसिकली जो ब्रिटिश अप्रोच है या ट्रेडिशनल है, तो ये जो यहाँ पे ये जो अप्रोच है इसके अकॉर्डिंग जो अकाउंट्स डिफाइन किए गए हैं और इन अकाउंट्स के जो रूल्स है तो उनको फॉलो करते ही हम करते हुए हम अकाउंटिंग करते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको अमेरिकन अप्रोच के बारे में भी थोड़ा सा बता देती हूँ, लेकिन जो हमारी ब्रिटिश अप्रोच रहेगी, ट्रेडिशनल अप्रोच रहेगी, इसको हम थोड़ा और डिटेल में करेंगे। तो देखिए अमेरिकन अप्रोच या फिर इसको क्या बोलते हैं, मॉडर्न अप्रोच। यहाँ से भी आपका एक एमसीक्यू बन जाएगा कि आपकी कौन सी दो अप्रोचेज है जो डिसाइडेड करती है कि अकाउंट डेबिट होगा या क्रेडिट होगा। तो आपको ऑप्शन गिवन होंगे, अगर आपको पता होगा तो आप इजीली आंसर कर दोगे कि दो अप्रोच हमारी अमेरिकन है और ब्रिटिश है, और इनका जो सेकंड नेम है अमेरिकन अप्रोच का मॉडर्न अप्रोच नाम है और जो ब्रिटिश है उसका जो नाम है ट्रेडिशनल, ठीक है। तो देखिए अमेरिकन अप्रोच या जो मॉडर्न अप्रोच है ये बेसिकली आपका क्या बोलती है कि एसेट के केस में जो आपके एसेट्स है उसके केस में आप किस तरह से एसेट्स को डेबिट करोगे या क्रेडिट करोगे। तो इसका रूल क्या बोलता है कि अगर आपका एसेट्स इंक्रीज हो, ठीक है, इंक्रीज इन एसेट्स है तो आप एसेट्स अकाउंट को क्या कर दोगे, डेबिट कर दोगे, ठीक है। और अगर आपकी एसेट्स डिक्रीज हो रही है तो फिर आप क्या करोगे, एसेट्स अकाउंट को क्रेडिट करोगे, ठीक है। तो ये एरो से आप समझ जाना, ऊपर की तरफ एरो मीन्स इंक्रीज और नीचे की तरफ मीन्स डिक्रीज, ठीक है। तो एसेट्स अगर इंक्रीज हुई तो हम उसको डेबिट करेंगे, उस अकाउंट्स को डेबिट करेंगे, और अगर एसेट्स हमारी डिक्रीज हुई तो हम उसको करेंगे क्रेडिट। सेकंड आपका लाइबिलिटीज, तो लाइबिलिटीज के लिए आपका क्या रूल रहेगा, लाइबिलिटीज के लिए आपका रूल रहेगा कि अगर आपकी लाइबिलिटीज कम हो जाती है तो हम क्या करेंगे, उसको डेबिट करेंगे, और अगर लाइबिलिटी हमारी इंक्रीज हो जाती है, बढ़ जाती है, तो उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे उस अकाउंट को, ठीक है। इनकम एंड एक्सपेंडिचर के केस में क्या होगा, अगर आपके एक्सपेंसेस हुए हैं तो हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, और अगर इनकम हुई है तो हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। वैसे तो आपका ऑलमोस्ट ऐसे ही है जिस जैसे कि यहाँ पे गिवन है, पर यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे दिखा दिया कि एसेट्स इंक्रीज या डिक्रीज हुई तो हमने क्या किया, लाइबिलिटीज। और यहाँ पे इन्होंने कुछ रूल्स इस तरह से बना दिए कि अभी जो मैं बताऊंगी तब आपको अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। तो ये था अमेरिकन अप्रोच। अब हम बात करेंगे ब्रिटिश अप्रोच पर, जो कि बेसिकली हम फॉलो करते हैं, जो हमारी अकाउंटिंग हम करते हैं तो हम इस अप्रोच को फॉलो करते हुए एक तरह से हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें आपका बेसिकली थ्री अकाउंट्स है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। There are three types of account, personal account और रियल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को देखिए, वहाँ से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि पर्सनल अकाउंट आपके कौन से होंगे, रियल अकाउंट आपके कौन से होंगे, नॉमिनल अकाउंट आपके कौन से होंगे, ठीक है। तो पर्सनल अकाउंट का रूल क्या बोलता है, अकॉर्डिंग टू पर्सनल अकाउंट आपका रूल है debit the receiver and credit the giver, कि आपको क्या करना है, जो रिसीवर है उसको डेबिट करना है और जो गिवर है उसको क्रेडिट करना है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर मैं उसको पूरा डिटेल में एग्जांपल के साथ आपको एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो देखिए अभी हम जो ब्रिटिश अप्रोच है इसको डिटेल में करेंगे। अभी मैं यहाँ से इसको मिटा देती हूँ, रब कर देती हूँ यहाँ से, तो देखिए आपको कैसे करना, जो फर्स्ट रूल है पर्सनल अकाउंट का, इसने क्या बोला कि भाई आप कौन से अकाउंट को डेबिट करोगे, कौन से अकाउंट को क्रेडिट करोगे। तो ये बोलता है कि अगर आपका अकाउंट कौन सा है, पर्सनल अकाउंट है, तो पर्सनल अकाउंट पर आपको ये वाला रूल फॉलो करना है। रूल क्या है कि debit the receiver and credit the giver. मिलने वाले को जिसने रिसीव किया है उसको तो डेबिट कर दो, और जो गिवर है देने वाला उसको क्रेडिट कर दो। तो इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। जैसे मैं बोलती हूँ मोहन, मोहन से हमें कैश मिला है पचास हज़ार रुपये का, ठीक है। कैश एक बिजनेस के अंदर कैश आया, ठीक है। यहाँ पे लिख सकती हूँ मैं कैश रिसीव्ड फ्रॉम मोहन, ठीक है, कैश रिसीव्ड फ्रॉम मोहन आप रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड, समझ जाना आप, ठीक है। तो अभी देखना बिजनेस यहाँ जब भी आप कोई भी ट्रांजेक्शन करोगे, कोई भी एंट्री करोगे, तो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से करोगे। आप ये सोच के चलोगे कि भाई आप बिजनेसमैन हो या आप बिजनेस हो, ठीक है, आपका बिजनेस है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको एंट्री करनी है। जैसे अभी मैंने क्या लिखा है, कैश रिसीव्ड फ्रॉम मोहन, तो यहाँ पे मैं बिजनेस हूँ, बिजनेसमैन हूँ, तो यहाँ पे मैं क्या बोलती हूँ कि भाई मुझे बिजनेस को मोहन से क्या मिला, पैसा मिला पचास हज़ार रुपये। तो अभी मेरे बिजनेस में क्या आया, ठीक है, तो मेरे बिजनेस में क्या, क्या आया है, कैश आया है, ठीक है। और यहाँ पे कैश रिसीव्ड फ्रॉम मोहन, तो यहाँ पे ये देखना पहले मोहन ने क्या किया है, मोहन क्या है, गिवर है, देने वाला है। तो ये आपका क्या बोलता है, debit the receiver and credit the giver. तो यहाँ पे अभी और सबसे पहले ये क्या आपका पर्सनल अकाउंट है, तो पहले आपको यहाँ पे ढूंढना है। यहाँ पे दो वर्ड आए आपके जो आपने ट्रांजेक्शन की, कैश रिसीव्ड फ्रॉम मोहन, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो आपका आया कैश और एक आया आपका मोहन। तो अगर आपको पता है तो आपको पता होगा मोहन आपका कौन सा अकाउंट है, मोहन आपका पर्सनल अकाउंट, ठीक है। और जो कैश है ये आपका कौन सा अकाउंट है, ये आपका रियल अकाउंट। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको देखिए, उससे आपको पता चल जाएगा। तो अभी हमने किया पर्सनल अकाउंट का रूल, इसने क्या बोला, debit the receiver credit the giver. तो यहाँ पे अब मोहन कौन है, cash received from Mohan, Mohan से मिला है तो मोहन देने वाला, तो मोहन क्या हुआ, गिवर। तो गिवर हुआ तो मोहन को अब हम क्या करेंगे, टू मोहन, ठीक है। तो मोहन को हम क्या करेंगे, पचास हजार रुपये से क्रेडिट। अभी मैं डेबिट नहीं करी, वैसे इसकी एंट्री होगी cash account debit to Mohan. तो यहाँ पे मोहन देने वाला था इसलिए हमने उसको क्या कर दिया, गिवर था तो उसको क्रेडिट कर दिया, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ कि यहाँ पे अगर मैं बोलती हूँ हरी रिसीव्ड कैश, ठीक है, हरी है जो, हरी मैं यहाँ पे बोल सकती हूँ एक तरह से ओनर या कुछ भी लगा लो, ठीक है। तो उसको क्या हुआ, कैश मिला है। तो अब आप फिर से यहाँ पे देखिए, अब हरी क्या है, हरी क्या है आपका पर्सनल अकाउंट है। तो पर्सनल अकाउंट आपका क्या बोलता है, debit the receiver credit the giver, ठीक है। तो हरी को क्या हुआ, अब रिसीव हुआ, क्योंकि हरी रिसीव्ड कैश। तो अब हमारी एंट्री क्या होगी, अब हम क्या करेंगे, हरी को क्या करेंगे, डेबिट, ठीक है, हरी अकाउंट डेबिट और टू कैश हमारा होगा, ठीक है। अभी के लिए आप सिर्फ डेबिट और क्रेडिट देखिए तो आपको समझ आया होगा। अगर पर्सनल अकाउंट आपका रिसीवर है तो उसको डेबिट करेंगे, अगर पर्सनल अकाउंट आपका गिवर है, देने वाला है, तो उसको क्रेडिट करेंगे। या फिर मैं यहाँ पे आपको एक ट्रांजेक्शन और लिखती हूँ जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे अपना ही नाम ले लेती हूँ, मनीषा Manisha received कै मनीषा रिसीव्ड कैश फ्रॉम, ठीक है, राम, ठीक है। यहाँ यहाँ पे ठीक है, एक बार मैं कैश हटा देती हूँ, वैसे ऐसे बनेगी नहीं ट्रांजेक्शन, लेकिन एक आपको समझाने के लिए कि मैं बोलती हूँ कि भाई मनीषा ने रा, राम से पैसे मिले हैं, तो यहाँ पे राम हमारा क्या हुआ, देने वाला हुआ गिवर, और मनीषा यहाँ पे क्या हुई, रिसीवर हुई। तो इस केस में अगर हम एंट्री करते हैं तो हम क्या करेंगे, मनीषा का अकाउंट अब क्या हो जाएगा, debit, debit the receiver and credit the giver, ठीक है। वैसे ऐसी ट्रांजेक्शन आपकी नहीं बनेगी क्योंकि अगर कैश मिला है तो फिर हम जो राम है उसका नाम लिख के नहीं दिखाएंगे, ये जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये है आपका बेसिक पर्सनल अकाउंट का रूल। इसके बाद आता है आपका सेकेंड रियल अकाउंट। अब मैं बात करती हूँ रियल अकाउंट की, तो रियल अकाउंट आपका कौन सा है मैं थोड़ा सा अभी यहाँ पे भी बता देती हूँ। जो भी आपका एसेट्स एक बिजनेस की, उससे रिलेटेड जो भी अकाउंट होगा वह आपका क्या कहलाएगा, रियल, रियल अकाउंट। और एसेट्स आपकी दो तरह की होती है, टेंजिबल जिसको आप देख सकते हो, छू सकते हो, ठीक है, और एक होती है आपकी इंटेंजिबल। तो इन सबसे रिलेटेड अगर कोई भी अकाउंट है तो उसको हम क्या बोलते हैं, रियल अकाउंट बोलते हैं। तो रियल अकाउंट का रूल क्या बोलता है, debit what's come into business. आपको डेबिट करना है किसको, जो भी बिजनेस के अंदर आ रहा है, ठीक है, जो भी बिजनेस के अंदर आ रहा है उसको डेबिट करो, जो भी बिजनेस से बाहर जा रहा है उसको क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। तो रूल क्या बोलता है, debit what's comes into business, एक बिजनेस के अंदर जो आया उसको डेबिट करो, and credit what goes to the business, और बिजनेस से बाहर जो गया उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट। तो इसको भी हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अभी जैसे मैंने ये ऊपर एग्जाम्पल लिया था, ठीक है, तो चलिए फिर मैं यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल लेती हूँ। तो पहले जैसे कि मैं बोलती हूँ मशीन, ठीक है, मशीन परचेज, आपने मशीन खरीदी, अभी फिलहाल के लिए इतना ही, ठीक है, machine purchased for rupees fifty thousand, ठीक है, पचास हज़ार रुपये की मशीनरी खरीदी है एक बिजनेस ने। तो अब आप बताइए सबसे पहले तो यहाँ पे मशीन हमारे क्या, आपको पहले चेक करना पड़ेगा कि कौन सा अकाउंट है, कौन कौन से अकाउंट आए है इस ट्रांजेक्शन के अंदर, कि भाई दोनों ही पर्सनल अकाउंट है या एक पर्सनल अकाउंट है, एक आपका रियल अकाउंट है या फिर आपका नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। तो अब मशीन हमारा कौन सा अकाउंट है, मशीन है हमारा रियल अकाउंट, ठीक है। तो रियल अकाउंट आपका बेसिकली क्या बोलता है, अब मशीन पर कैसे रूल अप्लाई करोगे आप, रियल अकाउंट बोलता है debit what's come into business and credit what goes to the business. तो अभी आप चेक कीजिए, अब जो ये मशीन है ये आपके बिजनेस के अंदर आई है या फिर गई है। तो आपने देखा भाई मशीन परचेज, हमने मशीन को क्या किया, परचेज किया, परचेज किया तो बिजनेस के अंदर आई है, ठीक है, तो बिजनेस के अंदर आई है तो अब आप इसको क्या करोगे, डेबिट, ठीक है, डेबिट व्हाट्स कम इन। तो यहाँ पे एंट्री क्या होगी, मशीन अकाउंट डेबिट। तो आप क्या करोगे, मशीन को डेबिट करोगे पचास हज़ार रुपये से, ठीक है। अगर आपने कैश में इसको परचेज किया, ठीक है, यहाँ पे मैंने रुपीज़ लिखा, मीन्स कैश में ही आपने परचेज किया, तो कैश भी आपका क्या है, रियल अकाउंट है। तो यहाँ पे जो कैश है अब आपके बिजनेस से क्या गया, ठीक है, मशीन पचास हज़ार रुपये की मशीन आई, लेकिन आपने नगद में आपने मशीन को खरीदा तो कैश आपके बिजनेस से बाहर जाएगा, तो बाहर जाएगा तो क्या करते हैं, credit what goes to the business, जो बिजनेस से बाहर गया उसको क्रेडिट करो। तो यहाँ पे अब हमारा कैश क्या हो जाएगा, टू कैश, तो कैश हमारा गया है गोज, तो इसलिए हमने इसको क्रेडिट किया, और मशीनरी हमारी कम्स, मशीनरी आई है तो इसलिए हमने इसको डेबिट कर दिया, और यही हमारा रियल अकाउंट का जो रूल है बोलता है, ठीक है। तो ये था बेसिकली रियल अकाउंट का रूल। नेक्स्ट आपका नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट आपका कौन सा अकाउंट कहलाता है, जो अकाउंट्स आपका किससे रिलेटेड हो, आपके जो भी एक्सपेंसेस है, लॉसेज है, ठीक है। नॉमिनल अकाउंट बेसिकली किससे रिलेटेड है आपका, जो भी आपके एक्सपेंसेस होंगे या आपका लॉस हुआ है, और यहाँ पे आपके जो भी गेन हुए हैं, जो भी प्रॉफिट हुए, ठीक है। अब ये अकाउंट आपका क्या बोलता है, इसका रूल क्या बोलता है, इस अकाउंट के according debit all expenses and losses. अगर एक्सपेंसेस हुए हैं और लॉसेज हुए हैं तो उसको हम क्या करेंगे, डेबिट, और अगर हमें गेन हुआ है, प्रॉफिट हुआ है तो उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट। तो चलिए इसका एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपने सैलरी की पेमेंट की, सैलरी पेड रुपीज़ फाइव थाउजेंड, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये की आपने सैलरी की पेमेंट की। तो यहाँ पे मैं बोलती हूँ salary paid in rupees, rupees means समझ जाना, ये तो अंडरस्टूड है कि भाई कैश में आपने पेमेंट की है। तो सबसे पहले देखिए जो आपने ये ट्रांजेक्शन की है salary paid in cash for rupees five thousand, तो इस ट्रांजेक्शन के अंदर देखिए आपके कौन से दो अकाउंट्स हैं जो आपके इफेक्ट हुए। यहाँ से देखिए कि भी आपको कौन सा अकाउंट डेबिट करना है, कौन सा अकाउंट आपको क्रेडिट करना है। तो आपने चेक किया कि इसमें एक तो सैलरी अकाउंट आया है और एक इसमें कैश आया। तो अब आपने चेक किया कि जो सैलरी है ये आपका कौन सा अकाउंट है, भाई ये तो नॉमिनल अकाउंट है क्योंकि ये तो खर्चा है मेरा, भी सैलरी की पेमेंट की है। और जो कैश है, कैश मेरा यहाँ से गया है, बाहर गया है, तो कैश मेरा रियल अकाउंट हो जाएगा, ठीक है, ये एसेट है एक तरह से बिजनेस की कैश। तो नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या बोलता है, debit all expenses and losses. तो सैलरी की अगर आपने पेमेंट की है तो ये आपके लिए खर्चा हुआ, एक्सपेंसेस हुआ, तो it means salary आपको क्या करनी पड़ेगी, डेबिट। तो आप क्या करोगे, सैलरी अकाउंट डेबिट, कितने से, पाँच हज़ार रुपये से। और अभी आपने देखा कि जो सेकंड अकाउंट है, ठीक है, वो मेरा रियल अकाउंट है। रियल अकाउंट क्या बोलता है, debit what comes into business and credit what goes to the business. तो हमने देखा कि भाई कैश है वो हमारे बिजनेस के अंदर आया है या फिर गया। तो हमने चेक किया कि हमने तो भाई पाँच हज़ार रुपये सैलरी दिए है, तो बिजनेस से जो कैश है वो तो हमारा कम होगा ना, तो गया है, तो गया है तो उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू कैश पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो एंट्री है, जनरल एंट्री है, वो करनी पड़ती है। और ये डबल एंट्री सिस्टम बेस्ड है क्योंकि यहाँ पे आपके कम से कम दो अकाउंट से जो इफेक्ट हुए हैं, एक अकाउंट को आपने डेबिट किया तो दूसरे अकाउंट को आपने क्रेडिट किया। यहाँ पे आप ऐसे एक एग्जाम्पल और देती हूँ आपको मैं इनकम का। फॉर एग्जाम्पल जो बिजनेस है आपको कमीशन रिसीव्ड, ठीक है, आपको कमीशन क्या हुआ, मिला, कितने रुपए का, कमीशन आपको मिला दो हज़ार रुपये का। तो इस केस में देखिए जो कमीशन है ये आपका कौन सा है, नॉमिनल है, क्योंकि आपका कमीशन आपके लिए क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ, फायदा हुआ। तो अब आप इसको क्या करोगे, तो जित जो भी आपके ऑल इनकम और गेन्स उनको हम क्या करते हैं, क्रेडिट। तो हमारा कमीशन क्या होगा, क्रेडिट, तो हम करेंगे टू कमीशन। तो फिर अब हम डेबिट किसको करेंगे, क्रेडिट तो हमने कर दिया, तो फिर हम चेक करेंगे कि हमारा दूसरा अकाउंट कौन सा है, हमें दो हज़ार रुपये मिले हैं, ठीक है। तो कैश हमारे पास आया है, तो कैश पे हमारा कौन सा रूल अप्लाई होगा, रियल अकाउंट का। तो आया है debit what's coming to business, cash आया तो कैश को हम क्या कर देंगे, डेबिट, तो हमारा क्या होगा, कैश अकाउंट डेबिट। तो इस तरह से बेसिकली ये यहाँ पे आपके तीन अकाउंट्स है, पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट। आपकी जो पूरी अकाउंटिंग है वो इन्हीं तीन अकाउंट्स पर बेस्ड है। अगर आपने इनको अच्छे से समझ लिया तो फिर चाहे कैसे भी कोई भी जनरल एंट्री हो आप इजीली कर पाओगे। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है जो भी ट्रांजेक्शन गिवन होगी, तो उस ट्रांजेक्शन के अंदर आपको चेक करना है कि आपके कौन से अकाउंट, दो जो अकाउंट आपके इफेक्ट होंगे, अफेक्ट हुए हैं, ठीक है, तो वे दो अकाउंट आपके कौन कौन से हैं। तो चेक करने के बाद आप देखिए भी पर्सनल अकाउंट है, उसमें से एक, एक रियल अकाउंट है, तो फिर जो इनका रूल है वह फॉलो करते हुए आप इजीली उस अकाउंट को डेबिट या फिर क्रेडिट कर दोगे, ठीक है। तो ये था आज की वीडियो में डबल एंट्री सिस्टम जनरल। और यहाँ से आप ना कम से कम दस क्वेश्चन भी यहाँ से एमसीक्यू में निकाल सकते हो अगर खुद से बनाओ। जैसे एक मैंने आपको बताया, यहाँ से पूछ सकते हैं कि father of double entry system, second question father of the modern accounting system, ठीक है। ऐसे ही फिर दो अप्रोचेज मैंने बताई आपके कौन कौन सी अप्रोचेज है। फिर जैसे ब्रिटिश अप्रोच है, इसके अंदर आपके कौन कौन से अकाउंट आएंगे, उनके क्या क्या रूल है। यहाँ से आपका एक एमसीक्यू ना इधर से भी दे सकते हैं कि आपको ये मैचिंग में दे दे, ठीक है। तीन जैसे मैचिंग मिलती है ना ए बी सी करके, तो अलग अलग ऊपर नीचे ये जो रूल लिख देंगे और फिर आपको मैच करना पड़ेगा कि भाई ये जो रूल है ये आपका पर्सनल अकाउंट का या फिर रियल अकाउंट का, ठीक है। तो यहाँ से आपका पक्का एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका ये भी। तो ये था आज की वीडियो में। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि सबको बेनिफिट मिल सके, क्योंकि हम तीस दिन के अंदर हमारा सिलेबस है उसको कंप्लीट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो आपका साथ मुझे चाहिए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना वीडियो कैसी लगी, और इसी तरह आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.